19 नवंबर को भारत और आस्ट्रेलिया के बीच वर्ड काप 2023 का फाइनल मैच खेला जाएगा और उसको लेकर राच्वे के खेल प्रेमियों में खासा उत्सा भी देखने को मिल रहा है इस वक्त हमारे साथ चोटे चोटे बच्चे मौजूद है जो राजदानी राच्वे के कई जगहों पर जाकर मैच खेलते हैं और इन लोगों से बाच्वीत करेंगे और इन लोगों से जानेंगे कि आकर कल के मैच को लेकर इन लोग क्या सोच रहें कल जो मैच होने वाला है अमदाबाद में उसको लेकर क्या सोच रहें क्या लगता है कि किस का बल्ला बोलेगा विराट कोहली का बल्ला बोलेगा और बागी सब का बल्ला जुकेगा आपको आफेवरेट कौन है विराट कोहली प्रदर्शन कैस्ता इस तरीके से उन्होंने मैंच क्यक्ट आपको कौन जीतेगा और किस तरीके से तमाम साइब गया पूरा करेंगे और आपको फेवरेट कौन है हमारा फेवरेट रोई सर्मा विराट कोली मुहमाद समी कैसा खेलेंगे क्या लगता है कि क्या प्लस पॉइंट हो सकता है टीम इंडिया के पास अच्छा प्रदेशन के लिए उस्टेलिया की टीम काफी स्ट्रॉंग है तो क्या लगता है कि किस चीज से बचना चाहिए टीम इंडिया को इंडिया की बॉलिंग के पास बहुत खतरनाक है इंडिया की बॉलिंग कैसे रहेगी आपको क्या लगता है जिते का जरूर किसका बला बोलेगा आपके हिसाब से इंडिया रविंद्र जडेजा आपको क्या लगता है आपको क्या लगता है दोनी नहीं है इसमें विराट कोली आपको क्या लगता है कौन अच्छा खेलेगा विराट कोली और रविंज चड़े चाहां इसमें बताएगा कि टीम भी काफी स्ट्रॉंग है ठीके टीम इंडिया को किस चीज से बचना चाहिए बौलिंग से बौलिंग से बौलिंग से बौलिंग अच्छा करीगी आउस्ट्रेलिया जी कल के मैच खुले कर कितना एक्साइटेड हूए बहुत को जा आएगा इंडिया जीतेगा मुहमाद सामी साथ बिकेट लेगा कल मुहमाद सामी फिर साथ बिकेट लेंगा कल कितना इंट्रेस्टिंग होने वाला है मैच कितना इंट्रेस्टिंग होने वाला है दो बज़े से मैच है क्या करोगे कहां जा कर देखोगे तो देखें यहां पर बच्चे काफी उत्साहित है कल एमदाबाद में फाइनल मैच होना है वर्ल्ड कप का और ऐसे में बच्चों का कहना है कि कल टीम इंडिया अच्छा प्रदर्शन करेगी साथी साथ रोहित शर्मा और विराट को लिए अच्छा प्रदर्शन करेंगे और टीम इंडिया को जीत करवाएंगे साथी साथ जिस तरीके से तमाम जो खेल प्रेमी है उनका सपर शुक्त कहना है कि से पहले टीम इंडिया जिस तरीके से अच्छा प्रदर्शन की है उसी तरीके से एमधाबाद में होने वाले फाईनल मैच में भी टीम मीडिया इसी तरीके से प्रदशन करेगी और भारत का नाम रौशन करेगी, और भी लोगों से हम जुड़ेंगे उसी तरीके से बाच्वीत करेंगे फिलाल मुझे और स्वायोगी निदिन को देजवाज़त नमस्कार